ब्रेक के बाद आपका स्वागत है। प्रोग्राम की शुरुआत में हमने एक सवाल पूछा था कि क्या वाकई में सरकारों की अनदेखी ने विश्वविद्यालयों को बर्बाद कर दिया है। Facebook, Twitter और हमारी वेबसाइट पर जो रिएक्शन आए हैं वो ये कहते हैं अठहत्तर फीसदी लोग मानते हैं कि सरकारों ने बर्बाद किया है और बाईस फीसदी लोग कहते हैं कि नहीं। इसमें वो भी है जिनको ये जानकारी नहीं कि सरकार का यूनिवर्सिटीज को लेकर किरदार क्या है, रोल क्या है। शंकर भाई जरा बताइए, सरकारों ने यूनिवर्सिटी को बर्बाद कर दिया, और ये मैं इसलिए भी आपसे पूछ रहा हूं क्योंकि आप एबीवीपी के साथ जब जुड़े भी थे और जब आपने चुनाव भी लड़े थे तो बड़े-बड़े मुद्दे उठाए गए थे, उसमें से कुछ मुद्दे ऐसे भी थे जिनके जिनको लेकर अब चार साल बाद आप कहेंगे कि नहीं अब हम काम कर रहे हैं, लेकिन सर सरकारों ने बर्बाद तो किया, ये मान लीजिए।
देखिए सर, इस जो विश्वविद्यालय का जो इंफ्रास्ट्रक्चर है, मैं पहले छात्र राजनीति में भी रहा हूँ, एबीपी में भी लंबे समय तक काम किया है।
जी
जब तक अपना सकारात्मक जो नजरिया है और सकारात्मक रूप से विश्वविद्यालय भी पहल नहीं करेगा और सरकार के रूप में बराबर कोऑर्डिनेशन जब तक नहीं होगा, जब तक आपको एक चीज बताऊंगा, आप बीच में टोकेंगे, एक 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 हाँ एक एक सेकंड मैं बताता हूँ।
ठीक है, तो दोनों की मेरे पास वक्त कम है, दोनों की गलती मान लीजिए, कह दीजिए कि यूनिवर्सिटी की भी गलती और सरकार की उससे बड़ी गलती।
जब जब डेढ़ साल पहले अब हमको सरकार ने पूरा प्रोसेस कर दिया, उसके बाद में विश्वविद्यालय को एक सकारात्मक पहल करनी चाहिए। उसके लिए विश्वविद्यालय के छात्र नेताओं को भी उतना ही दोषी मान सकते हैं आप। उसके लिए अगर
शंकर भाई एक लाइन में जवाब दीजिए, छात्रों को अच्छी अच्छी एजुकेशन मिले, बच्चों को अच्छी एजुकेशन मिले, इसकी जिम्मेदारी कौन लेता है?
इसकी जिम्मेदारी सरकार की भी है, विश्वविद्यालय की भी है।
सरकार लेती है ना सर, सिर्फ सरकार की ही है।
नहीं नहीं सर, आप ऐसा नहीं कह सकते सिर्फ सरकार की है, क्योंकि जब सरकार के पास जो चीज आई, वित्तीय सरकार ने स्वीकृति दे दी, उसके बाद में डेढ़ साल तक अगर कोई मामला पेंडिंग पड़ा तो वो विश्वविद्यालय की भी उतनी जिम्मेदारी होती है।
तो कुलपति पे कार्रवाई कीजिए ना, क्यों एजुकेशन के सिस्टम को गिरा के रखा है? ये सरकार की जिम्मेदारी नहीं, यह सब कुछ यूनिवर्सिटी में ही डाल दिया जाएगा।
अब आगे सर, मैं आने वाले टाइम में आपको विश्वास दिलाना चाहूंगा कि आने वाले छह महीने में सभी जो विश्वविद्यालय हैं उनमें पूरी भर्तियों का प्रोसेस पूरा होगा।
जी
और राजस्थान राजस्थान विश्वविद्यालय में भी, राजस्थान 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 विश्वविद्यालय में भी पूरे प्रोफेसरों की जो
ये तो मुझे भी लगता है शंकर भाई, ये मुझे भी लगता है क्योंकि छह महीने के बाद बड़ी मुश्किल हो जाएगी इलेक्शन में आने के लिए, ये मुझे भी लगता है। नागेंद्र जी, नागेंद्र जी, माना जाए कि अच्छे दिन कम से कम यूनिवर्सिटीज के आने वाले हैं क्योंकि चुनाव आने वाले हैं।
देखिए, मैं तो कह रहा हूँ कि प्रधानमंत्री जी का विजन 2020 का विजन उन्होंने पूरे देश को दिखाया है, लेकिन जिस तरीके से अगर हम राजस्थान के विश्वविद्यालयों के हालात देखें कि पिछले चार साल में आप एक नियुक्ति वहाँ पे नहीं कर पाए, तो कहीं ना कहीं जो है भारतीय जनता पार्टी और उनकी सरकारों को देखना चाहिए, अपने गिरेबान में झांकना चाहिए, क्योंकि सिर्फ आरोप लगाने से काम नहीं चलता है। जब आपके ऊपर जिम्मेदारी आती है तो आपको काम करके दिखाना चाहिए। लेकिन पिछले चार सालों में जो हायर एजुकेशन की स्थिति राजस्थान के अंदर है वो किसी से छुपी हुई नहीं है।
जी
और मैं ये भी कहना चाहता हूँ कि जहाँ
ठीक है नागेंद्र जी, एक एक लाइन में बताइए कितने साल लगेंगे कि कोई वर्ल्ड क्लास यूनिवर्सिटी राजस्थान में नजर आए, कितने साल लगेंगे?
देखिए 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 बात वर्ल्ड क्लास में कितने साल लगेंगे, मेन मुद्दा ये होना चाहिए कि हमारे विश्वविद्यालय में जो कमियां हैं उनको तुरंत प्रभाव से सरकारों को उसको, चूंकि एजुकेशन एक सबसे महत्वपूर्ण चीज़ है, चाहे वो सेकेंडरी स्कूल एजुकेशन हो।
ठीक है, इसके लिए आपको कितना वक्त लगता नजर आ रहा है? सर दो चार साल में बता दीजिए ना, मेरा वक्त खत्म हो रहा है।
ये
लगता है कि आने वाले दस साल के बाद राजस्थान यूनिवर्सिटीज के साथ तमाम जो राजस्थान की यूनिवर्सिटीज हैं उनमें कोई कमी नहीं होगी, बेसिक कमी कम से कम नहीं होगी।
देखिए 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 जो कमियां हैं, चाहे वो मैं मैं यही कह रहा हूँ सोलंकी जी, जो हमारे इंफ्रास्ट्रक्चर की कमी है, चाहे टीचिंग स्टाफ की कमी है, ये कमी तो सरकार के हाथ में है। वो सरकार जितनी जल्दी से उस कमी को दूर
जी ठीक
कांग्रेस ने तो बड़े
कर दे उतनी ही
है सर, वो आपके हाथ में भी थी,
वो कर दिया था,
जल्दी हमें
जब आपकी सरकारें थी
वो दो
हमें अच्छे
तब आपके हाथ में भी थी।
दो दो दो
विश्वविद्यालय
ठीक है नवीन जी, फाइनल कमेंट मैं
कमरों में
और आपने दो विश्वविद्यालय
आपसे चाहूंगा,
है ना,
बंद कर दिए,
अगर सरकार
विश्वविद्यालय
स्कूल आप बंद कर रहे हो,
चाहे,
बंद नहीं करे, आप
बाईस हजार स्कूल आपने बंद
अगर सरकार
करते ही
कर दिए,
चाहे
नहीं हो।
दो विश्वविद्यालय
तो इन तमाम चीजों को
जब ये आपकी
आपने बंद कर दिए,
बदलने के लिए कितने
स्थिति ये हो गई कि आप
आप क्या करोगे?
साल की जरूरत है?
बीच में रह गए, कुछ नहीं किया कांग्रेस ने, किया क्या?
आप सिर्फ कांग्रेस के नाम लेने के अलावा कांग्रेस
वो तो गवर्नमेंट
अरे शंकर भाई रुक
की माला जपने
कॉलेज,
जाइए प्लीज,
के अलावा
जो गवर्नमेंट कॉलेज,
रुक जाइए, रुक जाइए।
शंकर जी आपकी पार्टी के पास कोई काम नहीं है।
जो गवर्नमेंट कॉलेज आपने बंद किया उसको अपने भवन बनाया गोनेर में।
अरे सर ये सियासी मुद्दा नहीं, एजुकेशनल मुद्दा है, रुक जाइए शंकर भाई, रुक जाइए।
सोलंकी जी केवल केवल कांग्रेस की
नगेंद्र जी प्लीज, मुझे
कुछ नहीं है
माला जपने के अलावा कोई काम
प्रोग्राम क्लोज करना है प्लीज,
आपके पास में,
नहीं भारतीय जनता पार्टी
माफी के साथ मैं रोक
कोई विजन
के पास।
रहा हूं,
ही नहीं है आपके पास में।
आप तो कांग्रेस की माला जपिए,
रुक जाइए, रुक जाइए।
प्रोफेसरों की भर्ती को भी नहीं बख्शा आपने, भ्रष्टाचार उसमें भी आपने कर दिया।
कांग्रेस की माला जपने से आपका काम चल गया, पहले चल गया, लेकिन हम नहीं चलने वाला।
जो शिक्षा होती है, जो शिक्षा के लिए जो काम होता है उसमें भी आपने
ठीक है शंकर भाई, मुझे लगता है कि
पिछले
बख्शा नहीं।
कम से कम शंकर भाई
पिछले चार सालों की
आपके
आप स्टूडेंट रहे, कम से कम
सरकार
कुलपति, आपके एमएलए,
कुलपति को तो
आपकी हकीकत देख
गोम
आप बोलने देंगे,
चुकी है,
के मेंबर सब जेल में रहे हैं आपके।
पूर्व कुलपति को तो बोलने देंगे।
सब सब देख चुकी है आपकी
अरे सर
आप किस मुंह से बात कर रहे हैं?
हकीकत।
आप जेल में बैठे हैं सब लोग।
शंकर भाई, शंकर भाई, नगेंद्र जी रुक जाइए। सर प्रोफेसर हमारे साथ हैं, कुलपति जी हमारे साथ हैं पूर्व के। नवीन जी, आपको क्या लगता है कि बेसिक चीजें जो हैं, मूलभूत सुविधाएं जो हैं, वो यूनिवर्सिटी में मिले, इसके लिए कितने साल की जरूरत अगर सरकार चाह ले तो?
देखिए, मूलभूत सुविधाओं की बात तो है ही, लेकिन एक एकेडमिक लीडरशिप की ज़रूरत है। जो यूनिवर्सिटीज़ में एकेडमिक लीडरशिप है उसकी कमी मुझे नज़र आती है, जो कि वाइस चांसलर ऐसे हों जो कि रिसर्च पे, रिसर्च पे काम करें और राजनीति से दूर रहें।
जी।
ये बहुत दुख का विषय है कि राजनीति जो है विश्वविद्यालय में होती है, लेकिन
सर अब इसको, इसको तोड़ पाना बड़ा मुश्किल होगा, तो वैसे ही आप मुझे बता दीजिए, क्या मुमकिन है कि सरकार अगर चाह ले तो दो साल तीन साल में सूरत बदल जाए?
देखिए, ये तो मुझे लगता नहीं कि दो चार साल में हो जाएगा ऐसा। मुझे।
ठीक है सर, ये आपका अनुभव है, हो सकता है रिसर्च भी इसको लेकर आपने की हो, मैं ये मान सकता हूं। करोरी जी, राजस्थान की तमाम जो यूनिवर्सिटीज हैं उसमें मूलभूत सुविधाएं कम से कम हो, सरकार को कितना वक्त चाहिए इसके लिए?
देखिए, मूलभूत सुविधाएं देने में कोई ज़्यादा वक्त की ज़रूरत नहीं है, लेकिन मूलभूत सुविधाएं देके सरकार कम से कम हस्तक्षेप करे विश्वविद्यालयों में, वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है।
जी। जी।
तो मूलभूत सुविधाएं तो सरकार चाहे जब दे सकती है, एक साल में भी दे सकती है, लेकिन उसके बाद सरकार हस्तक्षेप बिल्कुल बंद कर दे और एकेडमिक लीडरशिप को कहे कि हाँ, हम ये चाहते हैं कि राजस्थान का नाम दुनिया में हो और ऐसी यूनिवर्सिटी बने जो दुनिया में रिकॉग्नाइज्ड हो और पूरी
जी। यकीनन सर, फख्र के साथ कह सके हम राजस्थान यूनिवर्सिटी के, के से पढ़े हुए हैं, हम कह सके कि हमारे पास राजस्थान की इतनी यूनिवर्सिटीज है, वर्ल्ड क्लास है, जहां पे तमाम सुविधाएं हैं।
हाँ हाँ निश्चित रूप से, और वो, वो एकेडमिशियंस पे छोड़ दिया जाए सुविधा।
सिंघल जी, एक लाइन में मुझे जरा बताइए सर, मूलभूत सुविधाएं कब तक मिल जाएंगी आपको लगता है?
नहीं, मुझे तो लगता है कि बहुत जल्दी मिल सकती हैं और बशर्ते कि यूनिवर्सिटी प्रशासन और सरकार मिलकर के काम करे और पॉजिटिव विचार से काम करे तो मूलभूत सुविधाओं का मिलना असंभव नहीं।
जी ठीक है सर, ठीक है सर, शुक्रिया सर। लेकिन अच्छा किया कि आपने बशर्ते शब्द इस्तेमाल कर लिया सर, ये अच्छा किया सर। सिंघल जी शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए, नवीन जी आपका भी और नगेन जी आपका भी, शंकर गोरा जी और करोरी जी आपका भी शुक्रिया। आज दरअसल संगीतकार और सिंगर बप्पी लहरी का जन्मदिन भी है, तो आइए चलते चलते आपको छोड़कर जाते हैं उन्हीं के गाने के साथ जिसके बोल हैं घायल तूने मुझे कर दिया। शायद विश्वविद्यालयों का यही हाल है जो सियासतदानों को कहते नजर आते हैं। नमस्कार।